हेलो दोस्तों, मैं हूं gaurav एंड पिछले वीडियो में अपन ने क्या देखा था कि आपको कॉन्करेंट अगर एक बिल्ड चलाना है एक जॉब के तो आप कैसे चला सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को क्या बताने वाला हूँ, Retry Count के बारे में, कि वो क्या ऑप्शन है और उसको कब यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Demo git freestyle project, demo retry कर देता हूँ मैं इसको, R E T R Y, okay. And यहाँ पे सपोज ये प्रोजेक्ट एक गिट प्रोजेक्ट है, ठीक है। मैं यहाँ पे गिटहब का यूआरएल डालता हूँ। सो क्या है, डेमो Jenkins, राइट। ये अपना यूआरएल है अपने गिट का। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी एंड मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट। मैं इस यूआरएल को जान चला के गलत कर देता हूँ, यहाँ पे लास्ट में वन ऐड कर दिया मैंने, ठीक है। अप्लाई एंड सेव कर दिया मैंने। एंड अब मैं क्या करता हूँ, इसको बिल्ड करवाने का ट्राई करता हूँ। जैसे ही मैं इसको बिल्ड करवाने का ट्राई करूँगा तो आप यहाँ पे देखो, राइट, एरर आ गई है यहाँ पे। अब मैं वहाँ पे Retry Count जो है वो तीन चार करता हूँ, क्लियर। एंड ट्राई करते हैं क्या होता है। तीन कर दिया मैंने, अप्लाई एंड सेव करता हूँ, ट्राई बिल्ड now and अभी आप देखो क्या हो रहा है, कंसोल आउटपुट। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये क्या किया इसने, राइट। एंड इसको पूरा फट जाने देते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा कि उसने क्या चीज़ की है, ठीक है। सो सिंपली आप देखो इसने क्या किया है, मैं आपको बता देता हूँ आपको। कॉन्फ़िगर एंड हुआ क्या दोस्तों, आपने सपोज यहाँ पे गिट का यूआरएल जो है वो गलत डाल दिया, एंड not only Git का यूआरएल गलत डाल दिया, कोई भी रीज़न हो सकता है कि वो यहाँ पे जो भी आप यूआरएल डालो वहाँ से वो कोड फैच नहीं कर पा रहा है, कोड उठा नहीं पा रहा है, कोड उठा नहीं पा रहा है। देखो लाइक जैसे यहाँ पे तो मैंने यूआरएल ही गलत डाल दिया, बट दूसरी कंडीशन क्या होती है, हो सकता है आपका Jenkins सर्वर जो है वो गिटहब से कनेक्टिविटी नहीं कर पाए, राइट। हो सकता है उस पर इंटरनेट चल ही ना रहा हो उस टाइम पे, तो फिर उस टाइम पे क्या करेगा, Jenkins सर्वर डायरेक्टली फेल हो जाता था पहले, बट जब मैंने यहाँ पे Retry Count तीन डाल दिया तो वो क्या करेगा, तीन बार ट्राई करेगा फैच करने का। पहले तो एक बार में ही वो फेल दे देता था, बट अभी वो तीन बार ट्राई करेगा, क्लियर। और ये बाकी आप दे सक-, देख सकते हो टेन मिनट का जो डिले रहेगा। अगर आपको मैं वहाँ पे ये दिखाऊं, लाइक इसका आउटपुट देखो फर्स्ट जॉब का, उसने पहली बार ट्राई किया गिट क्लोन करने का और वो जैसे वो गिट क्लोन नहीं हुआ इसने फेंक दिया, राइट, एरर दे दिया। अब दूसरा जॉब, अब जो दूसरा जो आउटपुट है, जो दूसरे बिल्ड का जो आउटपुट है, आप वो देखो, उसने क्या किया, पहली बार ट्राई किया, राइट, फेल हो गया, retrying after ten second, right, वो दस सेकंड के बाद उसने वापस ट्राई किया।
फिर वापस 10 सेकंड के बाद में ट्राई किया एंड उसके बाद में उसने वापस 10 सेकंड बाद ट्राई किया और जैसे ही उसको समझ में आ गया कि भाई तीनों के तीनों बारी फेल हो गया तो उसने जॉब का स्टेटस दे दिया फेल। क्लियर? तो ऐसे आप जो Retry Count है आप इस चीज़ को यूज कर सकते हो। क्लियर? तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में अपन क्या देखने वाले हैं, अगले वीडियो में अपन ये दो चीज़ देखने वाले हैं, लाइक ये और ये, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।